तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर उत्तर प्रदेश स्पेशल का टेस्ट लगाने वाले हैं, जहाँ पर आपके पचहत्तर प्रश्न हैं। यहाँ से प्रश्न आपके हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे, क्योंकि आज के प्रश्न में हमने लिया है जैसे कि नक्षत्रशाला है, सेंटर है, विज्ञान सूचना है। यहाँ से प्रश्न बहुत ही प्यारे प्यारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलते हैं यहाँ पर जितने बच्चे जुड़ चुके हैं सभी बच्चे वीडियो लाइक कर दें, शेयर भी कर दें और नए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। साथ में हमारे दूसरे चैनल ऑनलाइन एग्जाम मिशन, ठीक है, क्या नाम है, ऑनलाइन एग्जाम मिशन, जहां पर आपके मास्टर वीडियो प्रोवाइड कराए जा रहे हैं आपके एग्जाम के लिए, ताकि कम से कम समय में आप कह सकते हैं कोर्स को कंप्लीट कर लें। ठीक है, तो उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलते हैं यहाँ पर जितने बच्चे जुड़ चुके हैं लाइक कर दीजिए। चलिए यहाँ पर आवाज़ आ रही है, आ रही है। चलिए यहाँ पर आपका पहला प्रश्न पूछा गया है कि राज्य में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग की स्थापना कब की गई? राज्य में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग की स्थापना कब की गई? वन का जवाब दीजिए। यहाँ पर देखिए प्रश्न आपके सरल भी मिलेंगे, कठिन भी मिलेंगे। यहाँ पर वन का सही जवाब आपका ऑप्शन राइट सी हो जाएगा आपके 1975 में। ठीक है, सी नंबर 1975 में। नेक्स्ट क्वेश्चन कि यंग साइंटिस्ट योजना कब से प्रारंभ की गई? यंग साइंटिस्ट योजना कब से प्रारंभ की गई? टू का जवाब दीजिए। तो कब से प्रारंभ की गई भाई? ये की गई आपकी ऑप्शन राइट ए नंबर 2007 और 8 में। ठीक है, 2007 से 8 में। अगला क्वेश्चन है यंग साइंटिस्ट विजिटिंग फेलोशिप कब से प्रारंभ किया गया? यंग साइंटिस्ट विजिटिंग फेलोशिप कब से प्रारंभ किया गया? तो यहाँ पर थ्री का जवाब, परेशान मत होइए, अभी आपको सरल भी प्रश्न मिलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर थ्री का जवाब आपका सी हो जाएगा 2007 से 8 तक। ठीक है, 2007 और 8 में। अगला है उत्तर प्रदेश में बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किया जाता है। उत्तर प्रदेश में बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किया जाता है, कब से किया जाता है भाई? यहाँ पर फोर का जवाब ऑप्शन राइट बी हो जाएगा उन्नीस सौ तिरानवे से। ठीक है, उन्नीस सौ तिरानवे से। नेक्स्ट क्वेश्चन कि राज्य में विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार क्या है? तो भाई विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार, फाइव का ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा सी नंबर, विज्ञान गौरव सम्मान। ठीक है, कौन सा है? विज्ञान गौरव सम्मान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य में एजुकेशन सेंटर की स्थापना कहाँ की गई? राज्य में एजुकेशन सेंटर की स्थापना कहाँ पर की गई? सिक्स का जवाब दीजिए भाई। सिक्स का ऑप्शन राइट बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा आपके लखनऊ में। ठीक है, लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा गांधी नक्षत्रशालाओं कहाँ है? नक्षत्रशाला होगा आपका, तो इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला कहाँ पर है? सेवन का जवाब दीजिए।
बिल्कुल सही है, ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा डी, आपके लखनऊ में, ठीक है, लखनऊ में। फास्ट रहिए भाई, हम फास्ट हैं थोड़ा सा। चलिए, वीर बहादुर सिंह नक्षत्रशाला कहाँ पर है? वीर बहादुर सिंह नक्षत्रशाला कहाँ है? आठ का जवाब दीजिए, कहाँ पर है? बिल्कुल सही है, ऑप्शन राइट आपका बी, आपकी गोरखपुर में, ठीक है, गोरखपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्यभट्ट नक्षत्रशाला कहाँ है? आर्यभट्ट नक्षत्रशाला कहाँ पर है? नाइन का जवाब दीजिए, नाइन का ऑप्शन राइट, तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा आपके रामपुर में है आर्यभट्ट नक्षत्रशाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोबाइल नक्षत्रशाला की संख्या कितनी है? मोबाइल नक्षत्रशाला की संख्या, तो भाई आपके कह सकते हैं राज्य में मोबाइल नक्षत्रशाला की संख्या है आपकी ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, आपकी दो है, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। अगला है जवाहर नक्षत्रशाला कहाँ पर है? जवाहर नक्षत्रशाला कहाँ पर है? ग्यारह का जवाब देना है, ग्यारह का ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा आपके इलाहाबाद में, ठीक है, इलाहाबाद ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुदूर संवेदन उपयोग केंद्र कहाँ है? सुदूर संवेदन उपयोग केंद्र कहाँ पर है? बारह का जवाब दीजिए, बारह का ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा डी, आपके लखनऊ में, ठीक है, लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी उद्यमिता पार्क कहाँ पर है? विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी उद्यमिता पार्क कहाँ पर है? तेरह का जवाब दीजिए, तो यहाँ पर तेरह का ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए आपके कानपुर में है। कहाँ पर है? विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी उद्यमिता पार्क कहाँ पर है? आपके कानपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन कि जैव प्रौद्योगिकी पार्क की स्थापना कहाँ की गई? जैव प्रौद्योगिकी पार्क की स्थापना कहाँ की गई? चौदह का जवाब दीजिए, चौदह का सही जवाब ऑप्शन राइट सी हो जाएगा आपके लखनऊ में, ठीक है, लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश में कितने पेटेंट सेल हैं? उत्तर प्रदेश में कितने पेटेंट सेल हैं? पंद्रह में, तो आपका जवाब यहाँ पर ए नंबर आपके पाँच, ठीक है, पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में जैव प्रौद्योगिकी विकास बोर्ड की अध्यक्षता कौन करता है? उत्तर प्रदेश में जैव प्रौद्योगिकी विकास बोर्ड की अध्यक्षता कौन करता है? अध्यक्षता। सोलह का जवाब, सोलह का ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा सी नंबर आपके लखनऊ में, ठीक है, अध्यक्षता आपके लखनऊ में। यहाँ पर कह सकते हैं कुछ क्वेश्चन आपका है, ये कह सकते हैं जो आपकी जो विकास बोर्ड का जो है कहाँ पर है, तो आपके लखनऊ में, ठीक है। अगला है राज्य सूचना प्रौद्योगिकी विभाग की स्थापना कब की गई? राज्य सूचना प्रौद्योगिकी विभाग की स्थापना कब की गई? सत्रह का जवाब दीजिए, सत्रह का ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा आपके बी उन्नीस सौ चौहत्तर में, उन्नीस सौ चौहत्तर में। अगला है यूपी डेस्को की स्थापना कब की गई? यूपी डेस्को की स्थापना कब की गई? अठारह का जवाब, अठारह का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर जवाब डी हो जाएगा आपके 1977 में, ठीक है, ई अब के 1977 में। अगला है कि उत्तर प्रदेश में सेंटर ऑफ ई गवर्नेंस की स्थापना कब की गई? उत्तर प्रदेश में सेंटर ऑफ ई गवर्नेंस की स्थापना कब की गई? 19 का जवाब देना है। 19 का सही जवाब आपका ए हो जाएगा 2006 में, ठीक है, 2006 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ई डिस्ट्रिक्ट योजना जो परियोजना है कब लागू की गई? ई डिस्ट्रिक्ट परियोजना कब लागू की गई? 20 का सही जवाब, 20 का सही जवाब आपका बी हो जाएगा आपके 2009 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेशनल ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क की योजना कब लागू की गई? नेशनल ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क योजना कब लागू की गई? इक्कीस का जवाब, इक्कीस का जवाब ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा आपके 2012 में, ठीक है, 2012 में आपके नेशनल ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क की योजना आपकी लागू की गई। अगला है कि वीडियो कॉन्फ्रेंस कॉन्फ्रेंसिंग योजना कब लागू की गई? वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग योजना कब लागू की गई? 22 का जवाब दीजिए भाई। 22 का सही जवाब यहाँ पर ऑप्शन आपका ए हो जाएगा 2001 में, ठीक है, 2001 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूचना प्रौद्योगिकी नीति 2004 के तहत उत्तर प्रदेश के सभी सरकारी कामकाज को कब तक कंप्यूटरीकृत किए जाने का लक्ष्य रखा गया था? तो यहाँ पर देख सकते हैं कि सरकारी कामकाज को कंप्यूटरीकृत किया जाए, ये जो आपका रखा गया था लक्ष्य। तेईस का ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा बी आपके 2008 में, ठीक है, बी नंबर 2008 में। अगला है किस शहर में सूचना प्रौद्योगिकी पार्क की स्थापना नहीं की जा रही है? तो यहाँ पर देख सकते हैं कि सूचना प्रौद्योगिकी पार्क की स्थापना नहीं की जा रही है कहाँ पर? तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा आपके डी नंबर गाजियाबाद में। याद रखिएगा नोएडा, मुरादाबाद, आगरा में आपके हैं, लेकिन गाजियाबाद में नहीं है। अगला है उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना कहाँ की गई? उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना कहाँ की गई? 25 का जवाब दीजिए। तो याद रखिएगा ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा आपके लखनऊ में, ठीक है, लखनऊ में। अगला है कि भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? 26 का जवाब दीजिए। 26 का सही ऑप्शन बिल्कुल सही है, ऑप्शन आपका सी आपके लखनऊ में। याद रखिएगा एक वीडियो में अगर आपके दो भी प्रश्न आपके फंस जाते हैं तो आपका वीडियो आपके लिए लाभदायक होगा। ये मत सोचिए कि प्रश्न में तो क्वेश्चन आपके हर प्रकार के हैं और हर प्रकार के नहीं होंगे तो भाई हम क्या पढ़ाएं, जो आपके एग्जाम में आना है ऐसा तो नहीं कर सकते हैं ना। आयोग के अध्यक्ष नहीं है जो आपको सिर्फ पेपर लीक करवा दें, है ना। हमारा फर्ज है कि हर प्रकार से पढ़ा दें और उन क्वेश्चनों में आपके दो चार क्वेश्चन आपको मिलेंगे, पूरे क्वेश्चन तो नहीं मिल जाएंगे ना, लेकिन पढ़ना आपको सब कुछ पड़ेगा। तो यहाँ पर Uttar Pradesh agro industrial industrial corporation की स्थापना कब की गई? सत्ताईस का जवाब।
तो 27 का ऑप्शन राइट आपका याद रखिएगा आपकी उन्नीस सौ सड़सठ में, ठीक है, उन्नीस सौ सड़सठ में आपके उत्तर प्रदेश में एग्रो इंडस्ट्रियल कारपोरेशन की स्थापना की गई है। अगला है ऊतक संवर्धन प्रयोगशाला कहाँ है? ऊतक संवर्धन प्रयोगशाला 28 में जवाब दीजिए। 28 का ऑप्शन ए हो जाएगा आपके लखनऊ में। कहाँ पर है? तो ऊतक संवर्धन प्रयोगशाला आपके लखनऊ में है। अगला है कह रहा आपसे राजकीय फल संरक्षण एवं डिब्बाबंदी संस्थान कहाँ है? राजकीय फल संरक्षण एवं डिब्बाबंदी संस्थान कहाँ है? उनतीस का जवाब दीजिए। तो ये भी आपके है आपके लखनऊ में, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला है कि लक्ष्मीपति सिंघानिया हृदय रोग संस्थान कहाँ है? लक्ष्मीपति सिंह, सिंघानिया हृदय रोग संस्थान, तीस का जवाब। तो याद रखिए ये आपके है ऑप्शन डी आपके कानपुर में। कहाँ पर है भैया? तो आपकी हृदय रोग संस्थान आपके कानपुर में है, ठीक है, कार्डियोलॉजी के नाम से जानते हैं, ठीक है। अगला है उत्तर प्रदेश में कितने आयुर्वेद कॉलेज हैं? कितने आयुर्वेद कॉलेज हैं? तो याद रखिएगा उत्तर प्रदेश में आपके आठ आयुर्वेद कॉलेज हैं, ऑप्शन आपका इकतीस का आपका ए हो जाएगा। अगला है उत्तर प्रदेश के किस जनपद में मानसिक चिकित्सालय स्थापित है? मानसिक चिकित्सालय स्थापित है, ये है आपके बत्तीस का ऑप्शन जवाब हो जाएगा सी आपके बरेली में, ठीक है। तो मानसिक चिकित्सालय आपका कहाँ पर है? बरेली में, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला है खाद्य एवं औषधि प्राधिकरण की स्थापना कब की गई? खाद्य एवं औषधि प्राधिकरण की स्थापना कब की गई? तैंतीस का जवाब दीजिए। तैंतीस का सही ऑप्शन जवाब हो जाएगा बी आपके 2003 में, ठीक है, 2003 में। अगला है उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय क्षय नियंत्रण कार्यक्रम कब से चलाया जा रहा है? उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय क्षय नियंत्रण कार्यक्रम कब से चलाया जा रहा है? चौंतीस का जवाब दीजिए। चौंतीस का ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा उन्नीस सौ अड़सठ में, ठीक है, उन्नीस सौ अड़सठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय दृष्टिहीनता निवारण कार्यक्रम कब से चलाया जा रहा है? उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय दृष्टिहीनता निवारण कार्यक्रम कब से चलाया जा रहा है? पैंतीस का जवाब दीजिए। पैंतीस का ऑप्शन, पैंतीस का ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा सी आपके उन्नीस सौ सतहत्तर से, ठीक है, उन्नीस सौ सत्तर। अगला है Uttar Pradesh health system development परियोजना कब से चलाई जा रही है? Uttar Pradesh health system development परियोजना कब से चलाई जा रही है? छत्तीस का जवाब दीजिए। छत्तीस का ऑप्शन है आपका ये सन 2000 से, ठीक है, सन 2000। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस जनपद में संक्रामक रोग चिकित्सालय नहीं है? किस जनपद में संक्रामक रोग चिकित्सालय नहीं है? सैंतीस जवाब। सैंतीस का ऑप्शन आपका बी आपके वाराणसी में, ठीक है, कहाँ पर है आपके? वाराणसी में आपका नहीं है, ठीक है। अगला है उत्तर प्रदेश में राज्य स्वास्थ्य मिशन को कब से प्रारंभ किया गया? राज्य स्वास्थ्य मिशन को कब से प्रारंभ किया गया? अड़तीस जवाब। अड़तीस का जवाब आपका सही हो जाएगा 2005, ठीक है, 2005।
नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य का प्रथम एड्स चिकित्सालय किस शहर में स्थापित किया गया? राज्य का प्रथम एड्स चिकित्सालय किस शहर में स्थापित किया गया? उनतालीस का जवाब दीजिए। उनतालीस का ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा आपके कानपुर में, ठीक है, कानपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश में कुल कितने राजकीय आपके होम्योपैथिक चिकित्सालय हैं? आपके राजकीय होम्योपैथिक चिकित्सालय हैं कितने भैया? तो यहाँ पर चालीस का ऑप्शन राइट आपका जवाब आपका बी हो जाएगा आपके पंद्रह सौ पचहत्तर में, ठीक है, पंद्रह सौ पचहत्तर और सॉरी कहते हैं पंद्रह सौ पचहत्तर हैं। अगला है, उत्तर प्रदेश में पर्यावरण निदेशालय की स्थापना कब की गई? उत्तर प्रदेश में पर्यावरण निदेशालय की स्थापना कब की गई? इकतालीस का जवाब दीजिए। यहाँ पर जवाब हो जाएगा आपका सी, आपके उन्नीस सौ छिहत्तर में, उन्नीस सौ छिहत्तर में। हम समझ सकते हैं कि प्रश्न आपके कठिन भी हैं और आपको पता है कि प्रश्न आपको सरल भी मिले थे, है ना, तो आपको सरल पर भी फोकस करना है और थोड़ा बहुत कठिन पर फोकस कर लीजिएगा। चलिए अगला है कि राज्य पर्यावरण निदेशालय का क्षेत्रीय कार्यालय किस जनपद में है? राज्य पर्यावरण निदेशालय का क्षेत्रीय कार्यालय किस जनपद में है? बयालीस का जवाब, बयालीस का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर बी हो जाएगा, आपके कानपुर में है, याद रखिएगा कहाँ पर है, आपके कानपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश का जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण बोर्ड का गठन कब किया गया? उत्तर प्रदेश जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण बोर्ड का गठन कब किया गया? तैंतालीस का जवाब देना है। तैंतालीस का ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा आपके उन्नीस सौ पचहत्तर, ठीक है, कब किया गया आपके? तो प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण बोर्ड का गठन उन्नीस सौ पचहत्तर में किया गया। अगला है कि उत्तर प्रदेश में प्रथम पर्यावरण रिपोर्ट कब तैयार की गई? उत्तर प्रदेश में प्रथम पर्यावरण रिपोर्ट कब तैयार की गई? चवालीस का जवाब दीजिए। चवालीस का ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा आपका बी, आपकी 2010 में, 2010 में। नेक्स्ट क्वेश्चन कि गोमती कार्य योजना में कौन सा शहर सम्मिलित नहीं है? गोमती कार्य योजना में कौन सा शहर सम्मिलित नहीं है? पैंतालीस का जवाब, पैंतालीस का सही जवाब आपका ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा डी, आपका आजमगढ़, ठीक है, आजमगढ़ सम्मिलित नहीं है। और लखनऊ, जौनपुर, सुल्तानपुर यहाँ से तो आपकी गोमती निकलती है, है ना, तो डी नंबर आपका नहीं हो जाएगा। अगला है कि गंगा कार्य योजना में कौन सा शहर सम्मिलित नहीं है? गंगा कार्य योजना में कौन सा शहर नहीं सम्मिलित? छियालीस का जवाब दीजिए। छियालीस का जवाब ऑप्शन आपका डी, ये आपका है गोरखपुर। गोरखपुर आपका नहीं है क्योंकि गोरखपुर के जो बसा है वो आपके राप्ती नदी के किनारे बसा है, ना कि गंगा नदी के किनारे, ठीक है। अगला है कि उत्तर प्रदेश राज्य गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण का गठन किया गया था। उत्तर प्रदेश राज्य गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण का गठन किया गया था, कब किया गया था भाई? कब किया गया था? तो आपके 2009 में। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झील प्रदूषण नियंत्रण कार्यक्रम के तहत उत्तर प्रदेश की कितनी झीलों को शामिल किया गया है? तो यहाँ पर देख सकते हैं झील प्रदूषण नियंत्रण कार्यक्रम के तहत उत्तर प्रदेश में कितनी झीलों को, तो ये झीलें हैं आपके ऑप्शन राइट जवाब हो जाएगा बी, आपकी चार झीलों को, ठीक है, बी नंबर चार झीलों को। अगला है कि जलवायु गुणवत्ता का अनुश्रवण केंद्र कहाँ पर है? जलवायु गुणवत्ता का अनुश्रवण केंद्र कहाँ पर है? उनचास का जवाब देना है। उनचास का जवाब आपका यहाँ पर हो जाएगा सी, आपके लखनऊ में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोमती अनुश्रवण केंद्र कहाँ पर है? गोमती अनुश्रवण केंद्र कहाँ पर है? पचास का जवाब दीजिए। तो आपकी कहाँ पर है? आपके लखनऊ में, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। अगला है कि राज्य में पॉलीथीन पर प्रतिबंध, प्रतिबंध कब लगाया गया था? जवाब दीजिए, राज्य में पॉलीथीन पर प्रतिबंध कब लगाया गया था? इक्यावन का जवाब सही जवाब हो जाएगा ए नंबर 2011 में, ठीक है, 2011 में। अगला क्वेश्चन है कि ताज ट्रेपिजियम परियोजना कब से प्रारंभ की गई? ताज ट्रेपिजम, ट्रेपिजियम परियोजना कब से प्रारंभ की गई? बावन का जवाब दीजिए। बावन का जवाब हो जाएगा ऑप्शन आपका डी, आपके 1999 में। अगला क्वेश्चन है encephalitis research centre of excellence कहाँ स्थापित किया गया? Encephalitis research centre of excellence कहाँ स्थापित किया गया? तिरपन का जवाब ऑप्शन राइट यहाँ पर बी हो जाएगा आपके लखनऊ में, ठीक है, लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि centre for centre of excellence in material science कहाँ स्थापित किया गया? Centre of excellence in material science कहाँ स्थापित किया गया? चौवन का जवाब दीजिए। चौवन का ऑप्शन राइट जवाब हो जाएगा सी, आपके अलीगढ़ में, ठीक है, अलीगढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनमानस में विज्ञान के प्रति अभिरुचि उत्पन्न करने के लिए कौन सा कार्यक्रम उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा चलाया गया? तो जनमानस में विज्ञान के प्रति अभिरुचि लाने के लिए जो आपका कार्यक्रम था, ये आपका कौन सा कार्यक्रम था? पचपन का जवाब देना है। पचपन का जवाब यहाँ पर आपका ए हो जाएगा विज्ञान लोकप्रियकरण, ठीक है, ए नंबर विज्ञान लोकप्रियकरण ये आपका था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रमों के लिए राज्य सरकार द्वारा कितनी वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है? तो अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम के लिए राज्य सरकार द्वारा जो आपकी सहायता प्रदान की जाती है वो आपकी प्रदान की जाती है कितने? तो आपकी ये है आपकी ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा पचास हजार रुपये, ठीक है, बी नंबर पचास हजार रुपये। अगला है आंचलिक विज्ञान नगरी कहाँ है? आंचलिक विज्ञान नगरी कहाँ है? चलिए सत्तावन का जवाब, सत्तावन का ऑप्शन राइट आपके लखनऊ में है, ठीक है, ए नंबर लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में बायोटेक नेटवर्किंग फैसिलिटी कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में बायोटेक नेटवर्किंग फैसिलिटी आपकी कहाँ पर है? अट्ठावन का जवाब दीजिए। अट्ठावन का जवाब यहाँ पर आपका हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब है आपका सी हो जाएगा आपके लखनऊ में, ठीक है, लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस जनपद में सेरीकल्चर के लिए स्थान चिन्हित किया गया है? सेरीकल्चर, सेरीकल्चर जानते हैं ना, तो सेरीकल्चर के लिए जो आपका किया गया है कहाँ पर किया गया है? 59 में। 59 का जवाब आपके ए नंबर आपके ललितपुर, ठीक है, ललितपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश ऊसर सुधार परियोजना के तृतीय चरण में कितने जनपदों को लिया गया था? तो उत्तर प्रदेश में ऊसर सुधार, ऊसर समझते हैं ना, खेत जो आपके बंजर होते हैं उनको सुधार के लिए, तो ये आपके थे जनपद कितने? 60 में। तो ये आपका जवाब हो जाएगा बी, आपके 29 जनपदों को लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भू संसाधन संबंधी परियोजना के तहत किस जनपद में खनिज अन्वेषण किया गया है? तो खनिज अन्वेषण जो किया गया है ये किया गया है आपके ऑप्शन राइट इकसठ में। जवाब आपका बी हो जाएगा आपके ललितपुर में, ठीक है, ललितपुर में। अगला है कि यूटिलिटी सर्विसेज मानचित्रीकरण के तहत किस जनपद का चयन किया गया है? यूटिलिटी सर्विसेज मानचित्रीकरण के तहत किस जनपद का चयन किया गया है? बासठ का जवाब देना है। बासठ का ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा जालौन, ठीक है, जालौन को यूटिलिटी सर्विसेज मानचित्रीकरण के तहत आपका जनपद चयन किया गया है। चलिए अगला है, उत्तर प्रदेश में सूचना प्रौद्योगिकी नीति कब से लागू की गई? उत्तर प्रदेश में सूचना प्रौद्योगिकी नीति कब से लागू की गई? तिरसठ का जवाब दीजिए। यहाँ पर जवाब आपका हो जाएगा सी, आपके 2003 में, ठीक है, 2003 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने सार्वजनिक शिकायतों के संदर्भ में कौन सी योजना प्रारंभ की? तो यहाँ पर देख सकते हैं सार्वजनिक शिकायतों के लिए जो परियोजना आपकी है ये आपकी कौन सी है? ये योजना है आपकी ऑप्शन राइट बी, आपकी लोकवाणी, ठीक है, लोकवाणी योजना आपकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि किस राज्य में डामा आधारित तिहत्तर नोड की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की व्यवस्था की गई है? डामा आधारित तिहत्तर नोड की वीडियो कॉन्फ्रेंस की स्थापना कह सकते व्यवस्था की गई है। ये आपके ऑप्शन राइट सी नंबर आपके उत्तर प्रदेश में, ठीक है, सी नंबर उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ई प्रोक्योरमेंट योजना का उद्देश्य है। ई प्रोक्योरमेंट योजना का उद्देश्य है। छाछठ का जवाब दीजिए। छाछठ का जवाब, छाछठ का जवाब आपका सी हो जाएगा इलेक्ट्रिक माध्यम से निविदाएँ प्राप्त करना। सी नंबर हो जाएगा इलेक्ट्रिक माध्यम से निविदाएँ प्राप्त करना, ये आपके है ई प्रोक्योरमेंट योजना। अगला है उत्तर प्रदेश में सेंटर फॉर ई गवर्नेंस कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में centre for e governance, centre for है भाई, तो सेंटर फॉर ई गवर्नेंस कहाँ है? सिक्सटी सेवन का जवाब दीजिए। सिक्सटी सेवन का ऑप्शन राइट जवाब हो जाएगा बी आपके लखनऊ में, ठीक है, लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है इको क्लब के तहत चयनित विद्यालयों को कितने रुपए वार्षिक दी जाती है? जो इको क्लब होते हैं उसके तहत तहत जो चयनित विद्यालय होते हैं इनको रुपए दिए जाते हैं कितने? अड़सठ का जवाब हो जाएगा यहाँ पर सी आपके 2.5 लाख, ठीक है, 2.5 लाख।
यहाँ पर देखिए भाई, प्रश्न हम समझ सकते हैं कि कठिन प्रश्न है, लेकिन अभी आपने पेपर दिया था यूपीपीसीएस, ठीक है, अभी जो एग्जाम अपना हुआ था यूपीपीसीएस, वहाँ पर जब आपके टफ क्वेश्चन आ गया था तब आपको याद आ रही थी कि शायद हम पढ़ लेते कठिन प्रश्न। तो हम नहीं चाहते हैं कि आप सरल सरल पढ़ते रहें, बाद में आके गाली भी दें, है ना। तो हम ऐसा काम तो करते नहीं हैं, लगभग आपको संपूर्ण किताबों का ज्ञान करा देते हैं अपने दोनों चैनल, है ना। तो यहाँ पर आपका है राज्य में पर्यावरणीय सूचना प्रणाली केंद्र कब से प्रारंभ हुआ? राज्य में पर्यावरणीय सूचना प्रणाली केंद्र कब से प्रारंभ हुआ था? 69। यहाँ पर जवाब हो जाएगा बी आपके 2005 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश जनहित गारंटी अधिनियम 2011 प्रावधान करता है लोगों की प्रतिदिन की आवश्यकताओं से संबंधित सेवाओं की उपलब्धि, अर्थात यहाँ पर जो आपका 70 का जवाब हो जाएगा वो आपका यहाँ पर कूट दिया गया है, ठीक है, कूट के तहत आपका यहाँ पर हो जाएगा एक सहज तरीके से, एक समयबद्ध तरीके से, तैयार चिन्हित सेवाओं से, ठीक है। तो यहाँ पर ए बी सी हो जाएगा, अर्थात यहाँ पर जवाब हो जाएगा बी नंबर, ठीक है, ए बी सी। अगला है यहाँ पर कुछ क्वेश्चन आपके दिए गए हैं थोड़ा सा, हाँ चलो अब जो जरूरी है उसको हम पढ़ लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपका दिया गया है 72 नंबर कि उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर भारत के 22 क्रांतिक प्रदूषण क्षेत्रों में शामिल है। 72 जवाब आपका यहाँ पर देख सकते हैं 22 क्रांतिक में तो आपका ये सिंगरौली है, ठीक है, सिंगरौली क्षेत्र। अगला है उत्तर प्रदेश राज्य का कौन सा शहर उत्कृष्ट शहर योजना के अंतर्गत शामिल है? या एमपी क्वेश्चन आपका है। तो उत्कृष्ट शहर योजना के तहत आपका जो शामिल है ये शामिल है आपका ऑप्शन राइट आपका ए, आपका कानपुर, ठीक है, कानपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के कितने जिलों में पहले मुख्यमंत्री महामाया मोबाइल अस्पताल योजना शुभारंभ किया गया? तो ये जिलों में है मुख्यमंत्री महामाया मोबाइल अस्पताल योजना। 74 का जवाब आपका बी हो जाएगा आपकी 15, ठीक है, 15 जिलों में। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में प्रथम खेलगांव की स्थापना कहाँ की गई? उत्तर प्रदेश में प्रथम खेलगांव की स्थापना कहाँ की गई? कितनी बार क्वेश्चन आपका पूछा गया है, पूछा गया है ना। तो ऐसा नहीं है अगर एक वीडियो में एक नंबर मिल गया तो आपके लिए वीणा पार है, है ना, समझ गए ना। तो यहाँ पर 75 का जवाब आपका हो जाएगा ए आपकी आगरा में, ठीक है, आगरा में। तो इस प्रकार से यहाँ पर 75 प्रश्नों का टेस्ट लगाया और समझ सकते हैं कि थोड़ा सा टेस्ट पेपर आपका कठिन भी था, लेकिन मान सकते हैं कि सरल भी पेपर आपको कराते हैं, ठीक है ना।